हेलो फ्रेंड्स, आज का मेरा विषय है आय के चक्रीय प्रवाह के तीन और चार क्षेत्रीय मॉडल का वर्णन। इसमें और भी हम पढ़ेंगे आय प्रवाह के में वापसी और समावेश तथा मॉडल का महत्व। एक्सप्लेनेशन ऑफ थ्री और four sector model, leakages and injections in circular flow model and significance of model. तो हम शुरू करते हैं वीडियो आज का आपके साथ आय का तीन चक्रीय, तीन क्षेत्रीय चक्रीय प्रवाह मॉडल के साथ। इस मॉडल में ऐसी अर्थव्यवस्था का अध्ययन किया जाता है जिसमें न केवल उत्पादक व घरेलू क्षेत्र बल्कि सरकार की आर्थिक क्रियाओं का भी समावेश है। आय के तीन क्षेत्रीय चक्रीय प्रवाह पर विदेशी क्षेत्र का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मतलब ये तीन क्षेत्र मॉडल, तीन क्षेत्र मॉडल है। इसमें उत्पादक क्षेत्र, घरेलू क्षेत्र और सरकार की सभी आर्थिक क्रियाओं का हम आदान प्रदान जो होते हैं, जो भी तीनों क्षेत्रों में आपसी आदान प्रदान होता है उसका वर्णन करेंगे। इसमें विदेशी क्षेत्र का, अब्रॉड का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो आपके स्क्रीन पर हमने एक चित्र दिया हुआ है, उसमें ये सभी वर्णन किया है उत्पादक क्षेत्र, घरेलू क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र, उनके बीच क्या-क्या आदान प्रदान होता है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं उत्पादक क्षेत्र। उत्पादक क्षेत्र में क्या प्राप्तियां होती हैं, क्या भुगतान होता है, आज हम इसका वर्णन इसमें करेंगे। तो प्राप्तियों में उत्पादक क्षेत्र को घरेलू क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र से वस्तुओं व सेवाओं के बदले में आय प्राप्त होती है। उत्पादक क्षेत्र को घरेलू क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र से जो वस्तुएं और सेवाएं देते हैं उनके बदले में आय प्राप्त होती है। और सरकारी क्षेत्र को सरकारी क्षेत्र से उत्पादन बढ़ाने के लिए आर्थिक सहायता प्राप्त होती है। इसमें हम सभी को एक इंटरलिंक्ड कर, इंटरलिंक्ड करता है एक, उसका नाम है मुद्रा बाजार। तो उत्पादक क्षेत्र मुद्रा बाजार से ऋण प्राप्त करता है। अब क्या भुगतान है, क्या-क्या वो पेमेंट्स करता है। उत्पादक क्षेत्र घरेलू क्षेत्र को साधन सेवाओं के बदले भुगतान करता है, सरकारी क्षेत्र को टैक्स देता है, कर देता है और मुद्रा बाजार में बचत जमा करवा देता है। तो इस प्रकार से उत्पादन क्षेत्र में प्राप्तियां और भुगतान ये ये होते हैं। दूसरा आता है घरेलू क्षेत्र। इसमें घरेलू क्षेत्र में क्या-क्या प्राप्त करता है घरेलू क्षेत्र और क्या-क्या भुगतान करता है। तो पहली है प्राप्तियों में उत्पादक क्षेत्र से घरेलू क्षेत्र को उत्पादन साधनों की सेवाओं के बदले में साधन आय, लगान, ब्याज, लाभ, मजदूरी के रूप में प्राप्त होती है। इस क्षेत्र को सरकारी क्षेत्र से हस्तांतरण भुगतान प्राप्त होते हैं। अब आता है भुगतान। घरेलू क्षेत्र अपनी आवश्यकता की वस्तुएँ एवं सेवाओं के लिए उत्पादक क्षेत्र को उपभोग व्यय के रूप में, किसके रूप में? उपभोग व्यय के रूप में भुगतान करता है। यह क्षेत्र सरकार को प्रत्यक्ष करों का भुगतान करता है, प्रत्यक्ष कर जैसे इनकम टैक्स, और मुद्रा बाजार में बचत करता है। तीसरा आता है सरकारी क्षेत्र। इसमें क्या क्या प्राप्तियाँ रही? सरकारी क्षेत्र को घरेलू क्षेत्र से प्रत्यक्ष कर और उत्पादक क्षेत्र से अप्रत्यक्ष कर तथा निगम कर प्राप्त होते हैं। और भुगतान क्या करता है सरकारी क्षेत्र? सरकारी क्षेत्र उत्पादक क्षेत्र से जो वस्तुएँ व सेवाएँ खरीदता है, सरकारी क्षेत्र उसका भुगतान करता है। इसी प्रकार सरकारी क्षेत्र घरेलू क्षेत्र को वृद्धावस्था पेंशन आदि के रूप में आर्थिक सहायता देता है। यदि सरकारी क्षेत्र की आय व्यय से अधिक होती है तो वह पूंजी बाजार में जमा कर सकता है या पूंजी बाजार में या पूंजी बाजार से रुपया उधार ले सकता है। अब आता है पूंजी बाजार। परिवार, उत्पादक क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र अपनी आय का कुछ भाग बचत के रूप में जमा करते हैं। परिवार क्षेत्र भविष्य की कठिनाइयों को व संपत्ति इकट्ठी करने और टिकाऊ वस्तुओं खरीदने आदि के लिए बचत करते हैं। उत्पादक क्षेत्र भी बचत करते हैं। वे अपनी सारी आय को अपने अंशधारियों में वितरित नहीं करते, बल्कि आय का कुछ भाग बचत करते हैं। वे उत्पादन का पैमाना बढ़ाने, सुरक्षित कोषों में वृद्धि करने तथा घिसावट लागत को पूरा करने के लिए बचत करते हैं। सरकार भी अपनी आय का कुछ भाग बचत के रूप में रखती है। यह बचत सरकार पूंजी बाजार में करती है। इस प्रकार घरेलू उत्पादक और सरकारी क्षेत्रों में से बचत का प्रभाव पूंजी बाजार की ओर होता है। पूंजी बाजार से सरकारी क्षेत्र और उत्पादक क्षेत्र इन बचतों को निवेश के लिए उधार ले लेते हैं। इस प्रकार पूंजी बाजार से बचत का प्रवाह निवेश के रूप में उत्पादक क्षेत्र व सरकारी क्षेत्र की ओर होता है। पांचवा आता है शेष विश्व क्षेत्र। इसमें प्राप्तियाँ। उत्पादक क्षेत्र शेष विश्व क्षेत्र को वस्तुएँ व सेवाएँ निर्यात करता है, जिससे निर्यात प्राप्तियों के रूप में मौद्रिक प्रवाह विदेशी क्षेत्र से उत्पादक क्षेत्र की ओर होता है। घरेलू क्षेत्र में हमारे निवासी शेष विश्व क्षेत्र से उपहार या हस्तांतरण भुगतान प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार शेष विश्व क्षेत्र से निवासियों को उपहार या हस्तांतरण भुगतान प्रदान करते हैं। हमारे निवासी शेष विश्व को जो साधन सेवाएँ प्रदान करते हैं, उसके बदले में ये साधन भुगतान या लगान, मजदूरी, लाभ, ब्याज के रूप में प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार हम शेष विश्व को उनकी साधन सेवाओं के बदले में साधन भुगतान करते हैं। इसे विदेशी क्षेत्र से परिवार क्षेत्र की ओर मौद्रिक प्रवाह के रूप में प्रकट किया जाता है। अब आता है भुगतान। उत्पादक क्षेत्र शेष विश्व से वस्तुओं और सेवाओं का आयात करते हैं, जिसके कारण आयात भुगतान के रूप में मौद्रिक प्रवाह उत्पादकों से शेष विश्व की ओर होता है। अब हम पढ़ेंगे चक्रीय प्रवाह मॉडल में वापसी तथा समावेश, LEAKAGES AND INJECTIONS। तो पहला है वापसी या क्षरण कहते हैं इसको। वापसी से अभिप्राय उस आय से है जिसे बचाकर रख लिया जाता है और आय प्रवाह में वापस नहीं लौटाया जाता। यदि उत्पादन के साधन अपनी आय को देश में उत्पादित वस्तुओं पर खर्च नहीं करते तो इसे आय की वापसी कहा जाएगा। इसी प्रकार वस्तुएँ बेचकर उत्पादक जो आय प्राप्त करते हैं, उसका मुख्य भाग उत्पादन साधनों की सेवाएँ खरीदने में खर्च ना करके अवितरित आय के रूप में रख लेते हैं, जो आय वितरित नहीं की जाती या लाभ का वह भाग जो वितरित नहीं किया जाता तो वह भी आय प्रवाह से आय की वापसी होगी। इसमें वापसी में कौन कौन सी चीजें शामिल हैं? बचत, आय, सरकार द्वारा लगाए गए कर। ये सभी चार अर्थव्यवस्था में आय के प्रभाव को कम करते हैं, इसलिए इन्हें वापसी या क्षरण कहा जाता है। दूसरा आता है समावेश या भरण। आय का समावेश आय में होने वाली वृद्धि है जो चक्रीय प्रवाह से बाहर किसी ढंग द्वारा होती है। जैसे फर्में बैंकों से रुपया उधार लेकर उत्पादन के साधनों को उनकी सेवाओं के बदले में भुगतान करती हैं तो इसे फर्मों द्वारा किया गया आय का समावेश कहते हैं, क्योंकि इस स्थिति में फर्में उत्पादन के साधनों की अतिरिक्त सेवाएँ खरीदने के लिए चक्रीय आय प्रवाह से प्राप्त आय का प्रयोग नहीं कर रही हैं। वे बैंकों से रुपया उधार लेकर साधनों को उनकी सेवाओं का भुगतान कर रही हैं। अब समावेश में क्या क्या चीजें हम शामिल करते हैं? निवेश, निर्यात, सरकार व परिवार क्षेत्र द्वारा किया गया उपभोग व्यय। ये चार अर्थव्यवस्था को दो प्रकार से प्रभावित करते हैं। पहला है अर्थव्यवस्था की उत्पादन क्षमता में वृद्धि करते हैं और दूसरा उत्पादित वस्तुओं व सेवाओं की मांग का सृजन करते हैं। अब आता है आय के चक्रीय प्रवाह के अध्ययन का महत्व। अब हम इसका सिग्निफिकेंस पढ़ेंगे। तो पहली है परस्पर निर्भरता का ज्ञान। ये मॉडल अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में पाई जाने वाली परस्पर निर्भरता को समझने में सहायक होता है। इसमें हमें ज्ञात होता है कि उत्पादक क्षेत्र किस प्रकार परिवार क्षेत्र पर और परिवार क्षेत्र किस प्रकार उत्पादक क्षेत्र पर निर्भर है। दूसरा आता है समावेश या वापसी। इस मॉडल द्वारा अर्थव्यवस्था में समावेश और वापसी संबंधी प्रवाह चरों की पहचान करने में सहायता मिलती है।
हम यह ज्ञात कर सकते हैं कि वापसी के संबंध में समावेश का कितना महत्व है। तीसरा आता है राष्ट्रीय आय का अनुमान। यह मॉडल राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने में सहायक सिद्ध होते हैं। जैसे राष्ट्रीय आय किसी देश में उत्पादन क्षेत्र से परिवार क्षेत्र की ओर प्रभावित, प्रवाहित कुल साधन आय का जोड़ है, लगान, ब्याज, मजदूरी, लाभ। इसे उत्पादक क्षेत्र द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं पर किए गए व्यय के कुल जोड़ के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है। चौथा पॉइंट आता है समष्टि चरों का तुलनात्मक महत्व। ये मॉडल विभिन्न समष्टि चरों जैसे राष्ट्रीय आय, बचत तथा निवेश में तुलनात्मक महत्व को प्रकट करते हैं, जिससे अर्थव्यवस्था की रचना के विषय में निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। धन्यवाद।